देख लो हमारे lunch का थाली। अगर मुँह में पानी ना आए तो फिर कहना नहीं कुछ भी। भर भर के मुँह में पानी आने वाला है। ये देखिए हमने ले लिया है राइस, जो हमारे घर के खेती से हुआ राइस है। बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट खाने में लगता है। और साथ में हमने ले लिया है दो रोटी, जो कि हम लोग घर में ही गेहूँ खरीदते हैं, फिर उसको पिसवाते हैं। ये रोटी बड़ी अच्छी है, बड़ी सॉफ्ट मुलायम होती है। अब उसके बाद हमने एक छोटा प्लेट रख दिया है। अब इसमें देखिए क्या आने वाला है ऐसा डिलीशियस चीज़, जिसको देखते ही बड़ा मुँह में तगड़ा वाला पानी आता है। वाह वाह वाह, ये आ गया एक लेग पीस, जो देखने में बहुत ही हट्टा कट्टा लग रहा है। और साथ में आ जाता है ये दूसरा लेग पीस, बड़ा ही बढ़िया है। आप देख कर के ही समझ रहे होंगे कि ये कैसा है खाने में। और ये खाने में बड़ा ही सुपर डिलीशियस था, बहुत ही अच्छा था ये खाने में। और बनाया किसने है ये आप सोचेंगे और पता चलेगा आपको तो आप कहेंगे वाह, ये तो वैसे ही स्वाद इसका दोगुने से भी डबल हो जाता है। आज हमारे पति ने ये lunch तैयार किया है। चावल और रोटी तो हमने तैयार किया है, लेकिन जो आप चिकन देख रहे हैं जो कि हमारे पति ने तैयार किया है, और इतना बढ़िया और इतना सुपर डिलीशियस था ये खाने में कि मैं आपको बता भी नहीं सकती हूँ। आप देख करके समझ रहे होंगे कि ये कितना ज़्यादा अच्छा बना हुआ था। भर भर के इसमें क्रीम डाला गया है, भर भर के इसमें मक्खन डाला गया है और खूब ढेर सारा टमाटर डाला गया है। बड़ी इजी रेसिपी और बहुत बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस खाने में। देखिए ये हमने ले लिया है दो के जी chicken chicken में हम लोग केवल लेग पीस लेते हैं, वो चेस्ट वाला जो पार्ट होता है वो हमारे यहाँ नहीं खाता है कोई। अब इसके बाद हमने कुकर में डाल दिया है तेल, और तेल तो पता ही है सरसों का तेल में nonveg बनाया जाता है। और सरसों का तेल भी हम लोग पैकेट वाला तेल यूज़ नहीं करते हैं, वो घर का ही सरसों खरीद करके उसको पिसवाते हैं। ये रहा तड़के का सामान, जीरा, मिर्च, लाल मिर्च, तेज़पत्ता, ये और ये रहा मसाला। मैं कम से कम दस प्याज ले लिया है, अदरक और लहसुन थोड़ा ज़्यादा मात्रा में ही है। अब हम कुकर में हमारा तेल गर्म हो गया तो हमने तड़का लगा दिया, और तड़का लगाने के बाद हमने जो प्याज, अदरक और लहसुन लिया था उन सब का एक पेस्ट बनाएंगे। एक पेस्ट बना करके हमने कुकर में डाल दिया, और कुकर में डालने के बाद देखिए हम भून रहे हैं इसको। मीट और या nonveg बनाने में सबसे ज़्यादा भुनाई का ही तो काम रहता है। और दूसरी बात, अगर घर के जेंट्स बनाते हैं तो उसका बात ही क्या होता है। अब ये देखिए, ये कुछ स्पेशल मसाला हमारे जो पति हैं वो खलबट्टे में पीस रहे हैं। इसमें थोड़ा जायफल, थोड़ा जावित्री, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, इन सबको ये इसी में खलबट्टे में ही कूट करके ही तैयार करते हैं मसाले। इससे स्वाद बड़ा अच्छा आता है। अब देखिए वो कूटे हुए मसाले को सारे इन्होंने कुकर में डाल दिया है, क्योंकि प्याज हमारा आधा लाल हो चुका है, पूरा प्याज अभी लाल नहीं हुआ है, हमारा प्याज आधा लाल हो गया है। और देखिए इन्होंने मसाला इसमें जो कूट रहे थे मसाला वो डाल दिया है। अब इसके बाद थोड़े देर भूनने के बाद अब बारी आती है चिकन को भूनने का। देखिए एक एक करके उठा उठा करके डाला जा रहा है कुकर में और अब इसकी भुनाई होगी बहुत देर तक। और भूनने से ही इसके जो असली स्वाद है वो बाहर निकल करके आता है। देखिए कितने अच्छे से प्यार से डाला जा रहा है। हम लोग हों तो एक ही साथ उठा करके सारा कुकर में डाल दें, लेकिन ये जो जेंट्स लोग होते हैं जब भी कभी कभी खाना बनाते हैं तो इतने बढ़िया से खाना बनाते हैं, इतने प्यार से, इतने शिद्दत के साथ खाना बनाते हैं कि बाद देख करके ही बहुत मज़ा आ जाता है। और मन में ये हम लोग सोचते हैं कि काश मैं भी इतने शिद्दत के साथ खाना बनाती तो कितना अच्छा लगता। देखिए अब इन्होंने मुर्गे को मैरिनेट किया था, मैरिनेट किया था, उसमें हल्दी, दही, नमक और लाल मिर्च डाल करके इन्होंने मैरिनेट कर लिया था आधे घंटे के लिए। अब उसके नीचे का जो थोड़ा सा लिक्विड घोल बचता है उसको भी इन्होंने चम्मच चम्मच इसमें डाल दिया। अब देखिए ये मुर्गे को बड़े ही आराम से नाजुक हाथों से ये मिला रहे हैं। अब यहाँ हमने ले लिया दस टमाटर, धनिया और पंद्रह हरी मिर्च। अब इन तीनों का एक साथ पेस्ट बना लिया हमने। देखिए पेस्ट बना लिया। पेस्ट बनाने के बाद हमने दो चम्मच बड़े चम्मच क्रीम टमाटर और धनिया और हरी मिर्च के पेस्ट में डाल दिया है। आप देख रहे होंगे इतने मज़ेदार ये रेसिपी बन करके तैयार हुई थी कि मैं अब कोई भी इसके बारे में बता नहीं सकती हूँ। देखिए अभी तक हमारा चिकन उधर भुना ही रहा है, बहुत देर तक भुना जाता है उसको, जिससे कि वो अपना पहली बात तो ऐसे खोल करके भुनने से जो चिकन की जो स्मेल आती है वो ख़त्म हो जाती है। और इसके बाद हमने थोड़ा सा उसमें पानी डाल करके सीटी लगा दिया। एक सीटी आ गया, सीटी निकाल दिया। फिर देखिए हमारी चिकन की रंगत क्या हुई, वाह अरे वाह, ज़बरदस्त रंगत है ये। हम लोग बाहर खाते हैं ये आठ आठ सौ, और वो जो क्रीम और धनिया टमाटर का जो सारा पेस्ट था ना, देखिए सारा हमने डाल दिया है इसमें अभी। अब सारा डाल करके हम इसको खुले पर, मतलब ढक्कन नहीं लगाएंगे, और वैसे ही हमें इसे कम से कम सात से आठ मिनट तक भूनेंगे। और भूनना इतने प्यार से है कि पीस जो है वो अलग-अलग ना हो। आप इस तरीके से बना करके एक बार देखिए चिकन, आपके घर वाले तारीफ़ करते नहीं रुकेंगे। और बाहर हम लोग खाते हैं आठ आठ सौ रुपये के इतने थोड़े थोड़े ये सब रेसिपी मिलते हैं। और आप घर में बनाई देखिए, दो किलो चिकन ख़रीद लिया हमने और तीन टाइम तो बड़े आराम से चार लोगों ने खाया है इसको। और देखिए इसकी रंगत ही कितनी अच्छी आ रही है। अब नमक हमेशा बाद में डालते हैं क्योंकि नहीं तो चिकन जो है पीस टूट जाता है और फिर वो खाने में मज़ा नहीं देता है। नमक हमने बाद में डाल दिया। अभी तो इसमें एक और इंग्रेडिएंट है बचा हुआ है जो कि बहुत ही स्पेशल है और इस चिकन को और भी ज़्यादा रिच और स्पेशल और टेस्टी बनाएगा। देखिए चूल्हे पर चढ़ा दिया गया है इसको। अब इसे सात से आठ मिनट तक और इसे भुनना है, बड़े प्यार से धीमे धीमे तरीके से भुनना है। अब देखिए इसके बाद ये लास्ट इंग्रेडिएंट अमूल का बटर हमने कम से कम आधा पाव के बराबर इसमें डाला है।
मेरे पति तो बड़े दिल खोल करके जब भी कोई भी चीज़ बनाते हैं तो बनाते हैं। देखिए, बटर डाल दिया गया है, इसके बाद थोड़ा और बटर बटर इन्होंने इसमें ऐड कर दिया। अब इसके बाद केवल दो मिनट तक और पकाना है ग्रेवी को, बस। ऊपर से डाल दीजिए धनिया और धनिया डालने के बाद गर्मा गर्म इसको परोसिए और सबको खिलाइए। देखिए कितना लजीज बन करके हमारा तैयार हो गया। वीडियो पसंद है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर से ज़रूर करें। Please, thank you.